Today we solve numerical problem 6.2 आपके पास है। In the figure metre bridge is show in balance position. ये मीटर ब्रिज है और ये कौन सी पोजीशन पे है बेटा? बैलेंस पोजीशन है। The resistance of wire of the metre bridge is 1 ohm per centimetre. इस वायर के 1 सेंटीमीटर के जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो कितनी है? 1 ओम। मतलब 1 सेंटीमीटर लेंथ ऑफ वायर होगा तो उसका रेजिस्टेंस कितना लिखाना पड़ेगा? 1 ओम आपके पास। अब ध्यान दीजिए, जिसने मीटर ब्रिज थ्योरी में पढ़ा है उसको पता है कि ये जो फर्स्ट लेंथ है ये रेजिस्टेंस पी को रिप्रेजेंट करती है। सेकंड जो लेंथ आती है वो रेजिस्टेंस क्यू को रिप्रेजेंट करता है। ये जो आपके पास रेजिस्टेंस कितना होता है बेटा? आर, और ये किसको रिप्रेजेंट करता है? रेजिस्टेंस एस को रिप्रेजेंट करता है। तो ध्यान दीजिए, आपके पास पी रेजिस्टेंस की लेंथ कितनी है? 40 सेंटीमीटर। पी रेजिस्टेंस की लेंथ कितनी है? 40। और 1 सेंटीमीटर पे कितना रेजिस्टेंस आता है बेटा? 1। तो टोटल कितना हो जाएगा? 40। भैया बहुत सिंपल सी बात ये क्वेश्चन कह रहा है। अगर मैं बोलूँ कि 1 रुपीज़ की 1 टॉफ़ी आती है, 1 रुपीज़ की 1 टॉफ़ी आती है, तो बताइए 40 रुपीज़ की कितनी आएगी? 40 टॉफ़ीज। मल्टीप्लाई भी तो करना पड़ेगा आपको। तो पी रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी हो गई? 40 ओम। सिमिलरली क्यू रेजिस्टेंस कितना होगा? लेंथ कितनी है? 60, और 1 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस है 1 ओम, टोटल कितना हो जाएगा? 60 ओम आपके पास। आर रेजिस्टेंस जो कि एक्स के इक्विवेलेंट है वो आपको कैलकुलेट करना है, और एस रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी गिवन है? 3 ohm. And electric current passing through it. एक तो ये एक्स कैलकुलेट करना है और दूसरा इस एक्स से कितना करंट पास होगा उसकी वैल्यू भी कैलकुलेट करनी है। तो देखिए आपने कॉम्बिनेशन पढ़ा है और कॉम्बिनेशन में आप लोगों ने क्या पढ़ा बेटा कि P by Q equal to क्या होता है? आर बाई एस। यही था आपके पास। मीटर ब्रिज पढ़ लीजिए या फिर, अ, जो व्हीटस्टोन ब्रिज है उसका यही रिजल्ट आता है। तो यहाँ से आर की इक्वेशन क्या बनेगी बेटा? पी एस बाई क्यू। ध्यान दीजिए पी रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है? 40, मल्टीप्लाई एस की वैल्यू कितनी गिवन है बेटा आपके पास? 3, और क्यू रेजिस्टेंस कितना गिवन है? 60 आपके पास।
जीरो से जीरो कैंसिल आउट, थ्री से कितने टाइम्स बेटा? टू टाइम्स, और टू से ये कैंसिल आउट किया टू टाइम्स। तो आर रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी आएगी? टू ओम। ऐसा करिए सर्किट को दोबारा रीड्रॉ कर लीजिए आप लोग। जब सर्किट को रीड्रॉ करेंगे तो सर्किट कुछ इस तरीके से आप लोगों को दिखेगा। ये आर था और इस आर की वैल्यू कितनी आ गई बेटा? टू ओम। नेक्स्ट कितना अटैच है बेटा? थ्री ओम। अब ये जो लेंथ में पहले रेजिस्टेंस शो हो रहा था, मैं अब इनको रेजिस्टेंस ही बना रहा हूँ। फोर्टी ओम एक है और उसके बाद सिक्सटी ओम अनदर आपके पास है, ये पी और ये क्यू, और इसके साथ एक बैटरी कनेक्टेड है, कितने वोल्ट की? सिक्स वोल्ट की। अब ध्यान दीजिए, मैंने बोला कि ये पॉइंट क्या है? ए, तो ये पॉइंट क्या है? बी। ए और बी पॉइंट का पोटेंशियल कितना है? सिक्स वोल्ट। तो बताइए यहाँ से लेके यहाँ तक इस वायर पे कोई दूसरा एलिमेंट है क्या? नहीं। तो इस पॉइंट को भी क्या लिख सकते हैं बेटा? ए। यहाँ से लेके यहाँ तक बीच में कोई एलिमेंट नहीं है, इसलिए इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग? बी। इसका मतलब इन दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल सिक्स वोल्ट है, तो यहाँ तक का पोटेंशियल भी कितना होगा? सिक्स वोल्ट। अब ये ए पॉइंट है तो इस पूरे को भी क्या लिख सकते हैं बेटा? ए, और इस पूरे को क्या लिख सकते हैं हम लोग? बी। और ये बात तो आपने थ्योरी में भी पढ़ी है कि पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर आपका पोटेंशियल क्या रहता है? सेम। देखिए सिक्स वोल्ट के पैरेलल है फोर्टी और सिक्सटी, और इनके पैरेलल है टू ओम एंड थ्री ओम। तो इस पूरी ब्रांच के, इसके और इनके बीच का पोटेंशियल क्या रहेगा बेटा? सेम। अगर ये सिक्स वोल्ट है तो टू और थ्री ओम के अक्रॉस भी कितना होगा? सिक्स वोल्ट। तो हम बोलेंगे इक्विवेलेंट पोटेंशियल या पोटेंशियल अक्रॉस पॉइंट ए और बी। मैं इन दो पॉइंट की बात कर रहा हूं, तो इनके बीच का पोटेंशियल कितना है बेटा आपके पास? Six volt. Total resistance across point A and B, A और बी के बीच का टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा? टू ओम और थ्री ओम कौन से फॉर्म में कनेक्टेड हैं? सीरीज में। टोटल कितना हो जाएगा बेटा? फाइव ओम आपके पास है।
फोकस कीजिए यहाँ, मेरे से पूछा है कि ये जो 2 ओम है इसके अंदर कितना करंट पास होगा। तो देखिए जो करंट 2 ओम से जाएगा वही करंट किसमें जाएगा, 3 ओम। बेसिकली वो पूछ रहे हैं कि ए और बी जो ये ब्रांच है इस ब्रांच की करंट कितनी है। अगर मैंने ए और बी के इक्विवेलेंट कितना पोटेंशियल है वो बता दिया आपको, ए बी के अक्रॉस टोटल रेजिस्टेंस कितनी है उसकी वैल्यू आपको पता है, तो करंट डायरेक्ट ओम्स लॉ से कैलकुलेट कर सकते हैं। I equal to कितना होता है, वी बाई आर. तो ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल कितना, 6, ए बी के अक्रॉस रेजिस्टेंस कितना, 5, तो करंट कितना फ्लो होगा बेटा, सिक्स बाई फाइव एम्पियर। ये हमारा क्या हो गया आंसर। Thank you.